मेरे प्यारे बच्चों नमस्कार। मैं आज आप लोगों को नाइन्थ क्लास का lesson in the kingdom of fools जो कि मोमेंट्स से लिया गया है, इसके आपको मैं True False और MCQ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बताने जा रहा हूँ। आप लोग ध्यान से सुनिए और सुनकर समझनिए समझिए। एक बार ना समझ में आए तो दोबारा सुनिए, जिससे आपके ये True False और MCQ आसानी से याद हो सकेंगे, ऐसा मुझे विश्वास है। तो चलो शुरू करते हैं। सेंटेंस नंबर वन देखिए, it was not the minister, यह मंत्री नहीं था, बट द किंग, केवल राजा था, हु वाज एन इडियट, जो कि एक मूर्ख था। अर्थात मेरे बच्चे, वहाँ मंत्री और राजा दोनों मूर्ख थे, इसलिए यह बात असत्य सिद्ध होती है, इसलिए यहाँ लगेगा फॉल्स। दूसरा सेंटेंस है, द किंग ऑर्डर्ड, राजा ने आदेश दे दिया, हिज सब्जेक्ट्स, अपनी प्रजा को, टू टिल, जोतने के लिए, दियर फील्ड्स, अपने खेत, एंड रन, और दियर बिजनेस, और अपना व्यापार चलाने के लिए, ओनली आफ्टर डार्क, केवल अंधेरा होने के बाद। तो मेरे बच्चे, ये बात सिद्ध, ये बात सही है, ट्रू है कि राजा ने अपनी प्रजा को रात में ही खेत जोतने और अपने व्यापार चलाने का आदेश दिया था। तीसरा देखिए, the city which the guru and the disciple arrived in was a beautiful one. The city, शहर, which the guru and the disciple, जिसे गुरु और शिष्य अराइव्ड पहुँचे थे, in was a beautiful one, वह एक बहुत सुंदर था। यह बात सत्य है, वह शहर बेहद सुंदर था। Sentence fourth, it was midnight, यह मध्यरात्रि थी, व्हेन दे दे अराइव्ड, जब वे पहुँचे, and so there was no one about, इसलिए वहाँ पर कोई चहलकदमी नहीं कर रहा था। ये बात मेरे बच्चे गलत है, फॉल्स है, क्योंकि वहाँ रात में ही तो लोग निकलते थे। पांचवा देखिए, everything cost the same a single डडू, हर चीज़ की कीमत सेम थी, एक ही डडू, इसलिए ये बात सच है। सिक्स देखिए, द गुरु रियलाइज्ड, गुरु ने महसूस किया कि that was a kingdom of fools, कि यह मूर्खों का राज्य है। तो मेरे बच्चे ये बात बिल्कुल सही है, इसलिए ट्रू। सेवन देखिए, the guru left the kingdom leaving behind the disciple, guru ने लेफ्ट छोड़ दिया द किंगडम राज्य को, लीविंग बिहाइंड द डिसाइपल अपने शिष्य को पीछे छोड़ते हुए।
गुरु ने राज्य छोड़ दिया, ये बात सत्य है, इसलिए ट्रू कहेंगे। आठवां देखिए, As the thief was carrying out his loot, जैसे ही चोर अपने लूट के सामान को ले जा रहा था, the roof of the old house, पुराने मकान की छत, कोलैप्स्ड, ढह गई, ऑन his head, उसके सिर पर। तो मेरे बच्चे, रूफ नहीं ढही थी, बल्कि जिस दीवार में उसने छेद करके वो घुसा था वह दीवार ही ढह गई थी, इसलिए यह सेंटेंस फॉल्स हुआ। नाइन्थ देखिए, the thief's father ran to the king, thief के जो पिताजी थे रैन टू द किंग, राजा के पास गए, एंड कंप्लेंड, और शिकायत दर्ज की। तो मेरे बच्चे, उसके पिताजी नहीं गए थे, उसका भाई गया था, इसलिए यह बात फॉल्स हुई। टेन देखिए, the merchant said that the wall was built in his grandfather's time, व्यापारी ने कहा कि यह दीवार उसके बाबा के समय पर बनी हुई है, जबकि ये बात झूठ है, उसके पिताजी के समय पर बनी थी, इसलिए फॉल्स कहा जाएगा। इलेवेंथ सेंटेंस देखिए, द ब्रिकलेयर, राजमिस्त्री, न्यू, जानता था, where the dancing girl lived, dancing girl कहाँ रहती है। तो मेरे बच्चे, ये बात सत्य है, इसे ट्रू कहेंगे। ट्वेल्थ सेंटेंस देखिए, the girl had given some gold, लड़की ने कुछ सोना दिया था, टू द गोल्ड स्मिथ, सुनार को, टू मेक, बनाने के लिए, सम ज्वेलरी, कुछ आभूषण, फॉर हर, उसके लिए। तो मेरे बच्चे, ये बात बिल्कुल सत्य है, गर्ल ने लड़ गोल्ड स्मिथ को सोना दिया था आभूषण बनाने के लिए, तो यहाँ होगा ट्रू। थर्टीन देखिए, the goldsmith was hiding in a corner, goldsmith सुनार जो था छिप रहा था, in a corner of the neighbour's shop, अपने पड़ोसी की दुकान के कोने में छिप रहा था। तो मेरे बच्चे, ये पड़ोसी की दुकान में नहीं, वो अपनी ही दुकान में छिप रहा था, इसलिए ये बात फॉल्स हुई। सेंटेंस फोर्टीन देखिए, you know, आप जानते हैं, how patient rich men are, जो धनी लोग होते हैं वे कित-, कितने धीर होते हैं, कितने धैर्यवान होते हैं। तो मेरे बच्चे, यहाँ पर वे बताया गया है पुस्तक में, वे बड़े अधीर होते हैं, इसलिए यहाँ पर ये सेंटेंस फॉल्स हुआ। फिफ्टीन नंबर देखिए, the merchant was none other than the original owner of the house, उस मकान के असली मालिक से, द मर्चेंट वाज नन, मर्चेंट कोई और नहीं था, बल्कि उस मकान का मालिक ही था जिसकी दीवार गिर गई थी। तो मेरे बच्चे, ये बात सत्य है, इसलिए ट्रू लगाएँगे। द रिच मर्चेंट, सिक्सटीन देखिए, the rich merchant was somehow too fat, वह धनी व्यापारी कुछ अधिक ही मोटा था, to be properly executed on the stake, stake पर, सूली पर उचित ढंग से दंडित करने के लिए वह कुछ अधिक ही मोटा था। तो मेरे बच्चे, वो मोटा ही तो नहीं था, इसलिए तो उसके लिए डिसाइपल को ढूंढा गया था, इसलिए यह फॉल्स है। सेवनटीन देखिए, the the disciple had fattened himself, disciple ने अपने आप को मोटा बना लिया था, फॉर मंथ्स, महीनों से, on bananas and rice and wheat and ghee, घी, गेहूँ, चावल और केलों से महीनों में उसने, डिसाइपल ने अपने आप को मोटा बना लिया था। तो ये भी बात मेरे बच्चे ट्रू है। एट्टीन देखिए, the guru requested the king, guru ने राजा से निवेदन किया, to put him to the stake first, उसे पह, सबसे पहले सूली पर चढ़ाने को का निवेदन किया, and to put his disciple, और अपने डिसाइपल को to put death after him, उसके बाद मृत्यु देने के लिए निवेदन किया। तो मेरे बच्चे, ये बात सत्य है। पहले उसने कहा था कि आप मुझे फांसी दीजिए, सूली पर चढ़ाइए, और उसके बाद मेरे शिष्य को। नाइनटीन देखिए, the king ordered the execution postponed to the next day, राजा ने आदेश दे दिया द एग्जीक्यूशन पोस्टपोन्ड, कि यह कानूनन दंड का प्रावधान टू द नेक्स्ट डे के लिए पोस्टपोन्ड कर दिया जाए, रोक दिया जाए। तो मेरे बच्चे, ये बात सत्य है, उन्होंने एक दिन के लिए उसे रोक दिया था, इसलिए ट्रू होगा। ट्वेंटी देखिए, seeing the dead bodies of the king, राजा की एंड द मिनिस्टर, मंत्री और राजा की लाशों को देखकर द पीपल वर डिलाइटेड, लोग खुश हो गए थे। तो मेरे बच्चों, ऐसा हो नहीं सकता किसी राज्य के राजा और मंत्री की डेथ हो जाए और प्रजा प्रजा सुखी हो, इसलिए यह भी फॉल्स है। अब देखते हैं multiple choice type questions. Choose the most suitable alternative, बहुत ही उचित अल्टरनेटिव विकल्प का चयन करें। To complete the following statement, नीचे के वाक्यों को पूरा करने के लिए। पहला दिया हुआ है सेंटेंस, द पीपल डिड, लोगों लोग करते थे, एज दे वर टोल्ड, जैसा कि उन्हें बताया जाता था, फॉर फियर ऑफ, के भय से, यानी लोग जैसा उन्हें बताया जाता था, भय से करते थे। अब ये भय किसका था? हेल, नर्क का, डेथ, मृत्यु का, द किंग, राजा का, या द मिनिस्टर, या मंत्री का। तो मेरे बच्चे, राजा के भय से सभी लोग ऐसा करते थे, तो द किंग इसका आंसर हुआ। सेकंड देखिए, एवरीवन वाज अस्लीप, हर कोई गहरी नींद में था। Not a mouse, एक चूहा भी, एक चूहा भी एक स्क्वीकिंग, चूचू नहीं कर रहा था। मूविंग अबाउट, टहल नहीं रहा था। निम्बलिंग, कुतरना, कुतर नहीं रहा था। स्टरिंग, सरगर्मी नहीं थी, अर्थात स्टरिंग नहीं कर रहा था, चूहे की भी सरगर्मी नहीं थी। तीसरा देखिए, but the disciple didn't want to leave, अर्थात शिष्य छोड़ना नहीं चाहता था। तो क्या? तो मेरे बच्चे, द प्लेस, स्थान नहीं छोड़ना चाहता था। एनीथिंग, कुछ भी नहीं छोड़ना चाहता था। समथिंग, कुछ न कुछ छोड़ना चाहता था। हिज गुरु, अपने गुरु को। तो मेरे बच्चे, वह उस स्थान को ही नहीं छोड़ना चाहता था जहां मूर्ख लोग रहा करते थे, इसलिए द प्लेस इसका आंसर हुआ। फोर्थ देखिए, वन ब्राइट डे, एक चमकते हुए दिन पर, a thief broke into a rich, एक चोर ब्रोक इनटू, सेंध लगाकर घुस गया, ए रिच, एक धनवान, टीचर्स हाउस, टीचर के घर में, मर्चेंट शॉप, दुकानदार की, व्यापारी के दुकान में, मर्चेंट्स हाउस, व्यापारी के घर में, गोल्ड स्मिथ हाउस या सुनार के घर में। तो मेरे बच्चे, वो मर्चेंट के घर में घुस गया था, इसलिए इसका मर्चेंट्स हाउस ही इसका विकल्प होगा। फिफ्थ देखिए, दिस मर्चेंट इज टू, यह मर्चेंट है, टू बी सेट फ्री, इसे मुक्त कर देना चाहिए, बी पार्डन्ड, क्षमा कर देना चाहिए, पे, अदा कर देना चाहिए, ब्लेम या ब्लेम लगाना चाहिए। तो इस मर्चेंट पे ही, क्यों मूर्खों का शहर था, इसलिए ब्लेम इसका आंसर होगा। सिक्स देखिए, your wall killed this man's, तुम्हारी दीवार ने किल्ड मार दिया, दिस मैंस, इस आदमी के फादर को, पिता को मार दिया, ब्रदर भाई को मार दिया, सन बेटे को मारा, या कजिन को, या चचेरे भाई को। तो मेरे बच्चे, उसने उसके भाई को मार दिया था दीवार ने, तो इसलिए ब्रदर आएगा। सातवां देखिए, the girl was going up and down, लड़की आ जा रही थी, दैट स्ट्रीट उस गली में, ऑल डे पूरे दिन भर, विद हर एंकलेट्स अपनी पाजेब के साथ। क्या करती हुई? जिंगलिंग छन छन की आवाज़ करती हुई, रिंगिंग बजाती हुई, शाइनिंग चमकाती हुई और ब्रेकिंग तोड़ती हुई। तो मेरे बच्चे इसमें जिंगलिंग आएगा, छन छन की आवाज़ करती हुई आ जा रही थी। आठवां देखिए,
Now justice had come full circle thought the king back to. राजा ने सोचा, नाउ अब justice had come full circle back to, न्याय अब पूरी तरह घूम फिर करके उसी पर आ गया है। किस पर आ गया है? तो देखिए, द डांसिंग गर्ल नाचने वाली लड़की पर, गोल्ड स्मिथ सुनार पर, द मर्चेंट व्यापारी पर, द मिनिस्टर अथवा मंत्री पर। तो मेरे बच्चे घूम फिर कर न्याय द मर्चेंट पर आ गया था, क्योंकि वही बनवा रहा था अपने ज्वेलरी। अगला देखिए ninth, all night they mourned, पूरी रात वे मॉर्न्ड रोए चिल्लाए, एंड डिस्कस्ड और चिंता की, बहस की, द फ्यूचर ऑफ द भविष्य के बारे में। यानी पूरी रात वे दुखी रहे और भविष्य की चिंता करते रहे। किसके भविष्य की? किंग की, राजा के भविष्य की, पीपल लोगों के भविष्य की, मर्चेंट के भविष्य की अथवा किंगडम के भविष्य की। तो यहाँ पर आंसर है वो राज्य की चिंता करते रहे, किंगडम के भविष्य की चिंता करते रहे। दसवां सेंटेंस देखिए, the king was now thrown into deep, राजा अब पूरी तरह से गहराई में चला गया था, डिच खाई में, वैली घाटी में, थॉट विचारों में या डिसीजन या निर्णय करने में। तो मेरे बच्चे वास्तव में राजा विचारों में मग्न हो गया था, इसलिए यहाँ पर आएगा थॉट। आगे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए।